हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 8 अगस्त और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 8 अगस्त 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। क्विकली रिवीजन करेंगे हम लोग कल जो पढ़े थे, फिर आज की तरफ बढ़ेंगे। राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस 7 अगस्त को मनाया जाता है, ये भी पिछले ओलंपिक गोल्ड की याद में मनाते हैं हम लोग। पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह के लिए भारत का ध्वजवाहक मनु भाकर को चुना गया है समापन समारोह में। और 6 से 8 अगस्त तक पहला बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन दिल्ली में आयोजित किया गया। इसके अलावा फॉर्चून 500 की लिस्ट में RIL Reliance Industries Limited ये टॉप पर रही, भारत में टॉप पर रही और ये ओवरऑल 86वें स्थान पर रही। कर्नाटक और केरल में दो मोर अभ्यारण्य की घोषणा की गई है। पीयूष गोयल जी ने अभी एक पुस्तक लॉन्च की है जिसका नाम है इंडिया एट 100, इसको लिखा है वी सुब्रमण्यम ने, पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। इसके अलावा ओलंपिक के लिए 4 डाक टिकट जारी किए गए हैं, भाला फेंक, फील्ड हॉकी, नौकायन और टेबल टेनिस से संबंधित हैं। साउथ अफ्रीका में एस ए ट्वेंटी लीग के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं दोस्तों Dinesh Karthik. Companion of the order of the Fiji पुरस्कार से भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी सम्मानित की गई। नेपाल में लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना के लिए भारत ने 5700 करोड़ के आसपास में इसके आसपास में पैसे सैंक्शन किए हैं, जिसके बाद इस पर भारत काम करेगा। ठीक है, तो ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने एक मिनट में किया रिवीजन। क्विज तो आपने mjt ऐप पर सॉल्व भी कर ली होगी, नहीं किए हो तो mjt ऐप पर जाओ और क्विज इसकी लगा डालो। ठीक है, यहीं पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, क्विज भी मिल जाएगी। पहला क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया गया? तो देखो आज क्लियर दिख रहा होगा ना सब। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस दोस्तों 7 अगस्त को मनाया जाता है, नेशनल हैंडलूम डे। इसकी, इसको मनाए जाने का इतिहास बड़ा रोचक रहा है दोस्तों। इसको मनाया जाना शुरू तो अभी 2015 से किया गया, लेकिन इसके पीछे का कारण था 7 अगस्त का 1905। 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था, जो आज आप देख रहे हो बांग्लादेश है। पहले ये पूर्वी पाकिस्तान था और उससे भी पहले, आज़ादी से पहले ये पूर्वी बंगाल था। तो पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल, पहले बंगाल थे, बाद में पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल बने 1905 में। फिर 1947 में पूर्वी बंगाल, पश्चिम बंगाल तो अपना राज्य बन गया, पूर्वी बंगाल बन गया पूर्वी पाकिस्तान। फिर आगे चलकर 1971 में पूर्वी पाकिस्तान जो था वो बन गया बांग्लादेश, और आज वहां पर अभी सैन्य तख्ता पलट हो गया है। तो जब बंगाल का विभाजन हुआ था ना, पहली बार पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल हुए थे, ये लॉर्ड कर्जन के टाइम पर हुए थे 1905 में। तो जब हुआ था तो उस टाइम पर हथकरघा वालों ने प्रोटेस्ट किया था, आंदोलन किया था, ठीक है। और उसी टाइम पर अंग्रेजों के कपड़ों वगैरह का बहिष्कार भी करना शुरू किया गया खूब बढ़ चढ़ करके। तो यहाँ पर देखिए, सांस्कृतिक धरोहर, पारंपरिक हथकरघा उद्योग और कारीगरों के प्रति सम्मान प्रकट करने के लिए मनाया जाता है।
जब आंदोलन भारतीय स्वदेशी वस्त्र और उत्पाद अपनाने के लिए प्रेरित किया और ब्रिटिश वस्त्रों का बहिष्कार करना शुरू किया 7 अगस्त 1905 से, तो वही दिन चुन लिया गया हथकरघा दिवस के लिए। ठीक है, तो 2015 से ये दिवस घोषित कर दिया गया, तब से मनाया जाता है। और 7 अगस्त को ही मैंने आपको बताया कि राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस, mjt स्थापना दिवस और राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इस बार की थीम है sustainable handloom towards and towards a green and prosperous future. अगला, ये महत्वपूर्ण दिवस है, कल हम लोगों ने रिवीजन किया था, तो आज हम लोग आगे बढ़ेंगे। जो लोग नए आए हों स्क्रीनशॉट ले लें। अगला क्वेश्चन, असम राइफल्स का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो असम राइफल्स ये भी एक सीएपीएफ का हिस्सा है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज का हिस्सा है, और इसके नए महानिदेशक कौन होंगे? अब ये नए महानिदेशक निदेशक होंगे दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल विकास लखेड़ा। ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल विकास लखेड़ा और ये अब असम राइफल के डायरेक्टर जनरल होंगे, डीजी होंगे। देखिए ये टीपीएस रावत के बाद दूसरे उत्तराखंडी हैं, उत्तराखंड के ये टिहरी के, टिहरी गढ़वाल के, टिहरी गढ़वाल के निवासी हैं और असम राइफल्स के अध्यक्ष पर पद पहुँचने वाले दूसरे उत्तराखंडी हैं। बहरहाल इनको सेना का बहुत सारा सम्मान भी मिल चुका है, जैसे एवीएसएम यानी अति विशिष्ट सेवा मेडल, इसके अलावा सेना मेडल, इसके अलावा chief of army staff commendation card, GOC, ये सबसे ये सम्मानित किए जा चुके हैं। असम राइफल्स की बात करें तो ये भारत में, मैंने बताया ना सीएपीएफ है, भारत में सबसे पुराना सशस्त्र बल है यही है। इसकी स्थापना 1835 को हुई थी। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, असम राइफल्स देखिए बहुत क्वेश्चन बनते हैं, बहुत टाइप से बनते हैं। एक तो सबसे पुराना बताइए भारत का सशस्त्र बल कौन है? असम राइफल्स। मुख्यालय कहाँ है? शिलोंग। इसमें तो 90% बच्चों को का क्वेश्चन गलत होता है। असम राइफल्स लोग सोचते हैं कि भाई बीएसएफ और एसएसबी वगैरह की तरह इसका भी हेडक्वार्टर दिल्ली में ही होगा, लेकिन गलत हो जाता है। कुछ लोग थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश करते हैं तो वो गुवाहाटी भी ऑप्शन उनको दिख जाता है तो उसको लगा देते हैं कि असम राइफल्स है तो असम के गुवाहाटी में होगा इसका हेडक्वार्टर, लेकिन ध्यान रखना इसका हेडक्वार्टर मेघालय में है, यहाँ पर लोग गलती करते हैं। तीसरा इससे क्वेश्चन कैसे बनता है, इससे पूछा जाता है कि बताइए निम्न में से किस सशस्त्र बल का नाम कछार लेवी है या किस सशस्त्र बल का नाम पूर्वोत्तर का प्रहरी है। निम्न में से कौन सा सशस्त्र बल पूर्वोत्तर के प्रहरी के नाम से जाना जाता है? तो ध्यान रखना दोनों ही नाम असम राइफल का है, यहीं से क्वेश्चन बनेगा। देखो करंट अफेयर पढ़ोगे अगर सिर्फ क्वेश्चन पढ़ करके निकल जाओगे तब बेड़ा पार नहीं होगा। साथ ही साथ रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसको याद करते चलो, कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं ये पता होना चाहिए। और ये कब आता है? जब आप बार बार प्रैक्टिस करोगे, अलग अलग जगह मॉक टेस्ट दोगे तो उससे आपको पता लगेगा क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं, ठीक है ना। ये सब बातें ध्यान रखना। अगला, नाइट फ्रैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में सबसे किफायती आवास बाजार वाला शहर कौन सा है? तो नाइट फ्रैंक की एक रिपोर्ट आई है, इसमें बताया गया कि सबसे किफायती आवास वाला शहर, सबसे सस्ता आवास कहाँ पर ले सकते हैं लोग, इसके लिए शहर कौन सा है? तो देखिए इसमें टॉप पर हमेशा अहमदाबाद बनता आया है। कब से बनता आया है? 2019 से ही। 2019 से ही अहमदाबाद भारत में आवास लेने के मामले में सबसे सस्ता शहर बनता रहा है। इसके बाद पुणे, कोलकाता, इन सब का नंबर आता है। पुणे और कोलकाता तो दोनों ही संयुक्त रूप से दूसरे पोजीशन पर है। तो यहाँ पर देखिए Ahmedabad countries to be most affordable housing market market in India, ठीक है, कंटिन्यूअस। तो यहाँ पर देखिए, अब इसमें एक चीज और ध्यान रखना, इसके लिए ईएमआई टू इनकम रेशियो निकाला जाता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो ईएमआई बनती है यहाँ पर आपके इनकम का कितना प्रतिशत बनती है। तो यहाँ अहमदाबाद में अगर आप घर लेने जाओगे तो आपकी इनकम का 21% जो है वो ईएमआई बनेगी, ठीक है। पुणे कोलकाता में जाते हो तो वहाँ ईएमआई टू इनकम रेशियो जो है, ईआईआर अब लिखूंगा आगे, तो इसका 24% है पुणे और कोलकाता में, इसीलिए दोनों दूसरे स्थान पर है। सबसे सस्ते शहर थी ये। अगर महंगे शहरों की बात की जाए तो भारत में सबसे महंगा आवासीय शहर मुंबई है, जहां पर आपकी इनकम का 51% आवास में चला जाता है। दिल्ली में यही 28% के आसपास है और तीसरे पर चेन्नई है जहां पर 25% है, ठीक है ना। तो ये नाइट फ्रैंक की लेटेस्ट रिपोर्ट थी। वैसे भी जब भी कोई महंगा शहर की बात आती है तो आंखें बंद करके मुंबई लगा देना, ठीक है ना। अगला, हाल ही में किसको बांग्लादेश की अंतरिम सरकार का प्रमुख नियुक्त किया गया? तो देखिए बांग्लादेश में अभी सैन्य तख्ता पलट हुआ, मैंने आपको कवर भी कराया करंट अफेयर में, वीडियो भी स्पेशल तौर से दी। बांग्लादेश में जब सैन्य तख्ता पलट हुआ, शेख हसीना वहां की पूर्व प्रधानमंत्री अब इस्तीफा देकर के भाग आई, भारत आई हुई हैं, तो वहां पर अंतरिम सरकार का गठन किया गया, ठीक है ना। और अंतरिम सरकार में जो मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री कह लो या फिर कह लो कि अभी वहां के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं, वो हैं कौन? मोहम्मद यूनुस। मोहम्मद यूनुस दोस्तों ये नोबेल पुरस्कार जीत चुके हैं और इनको यहाँ का प्रमुख नियुक्त किया गया है। देखिए Muhammad Yunus led interim government to take oath on August 8, 8 अगस्त को शपथ होगा, बांग्लादेश आर्मी चीफ। तो इन्होंने ये आर्मी जनरल ने अनाउंस किया था इनके बारे में कि नोबेल पुरस्कार यूनुस जो है ये लेट करेंगे अंतरिम सरकार। अब देखो यहाँ पर ना बिल्कुल सब कुछ उल्टा हो गया। जैसे होता नहीं, वो देखे हो जो टाइमर टाइप वाला जो होता नहीं, जो आ, क्या कहते हैं उससे, जो रेत गिरती रहती है और अचानक से जब पूरा खत्म हो जाता है तो पलट दो तो अचानक से सब कुछ उल्टा हो जाता है। सेम वैसे यहाँ हुआ, जितने जितने जिनके अच्छे रिलेशन थे बांग्लादेश से, जस्ट उसके अपोजिट हो गए। क्योंकि यहाँ पर जो सिस्टम चल रहा था ना वो ब्लैक एंड व्हाइट चल रहा था। ब्लैक एंड व्हाइट मतलब कि एक तरफ वाली जो गवर्नमेंट है वो प्रो प्रो इंडिया होगी या फिर सब कुछ एक ही तरफ एक ही तरह प्रकार के डिसीजन लेगी, अपने विपक्ष वालों को जेल में डाल देगी, मरवा तक देगी, कत्ल भी हो जा हो गया है इनके पूर्व नेताओं का। और फिर जब दूसरी आती है तो दूसरी सेम ऐसे काम इनके खिलाफ करती है, जैसा अभी शेख हसीना के लिए हो रहा है। मतलब अब इनके जो विरोध में है खालिदा जिया, इनके जो पिताजी थे इनको शेख हसीना पर आरोप लगते हैं, इन्होंने मरवा दिया, और शेख हसीना के जो पिताजी थे उन पर आरोप लगते हैं, इन्होंने मरवा दिया इनके पिताजी ने, ठीक है। तो ये सब चीजें यहाँ पर चलती रहती है। फिलहाल अब इनको ये अभी तक जेल में थी, इनको निकाल दिया गया जेल से, ये जेल से रिहा हो गई। अब शेख हसीना थी तो इनको जेल में डाला गया था, अगर शेख हसीना वहां पर होती तो क्या पता जेल में होती या फिर ऊपर चली गई होती, जो भी होता तो ये उनके साथ होता। फिलहाल संसद भंग कर दी गई है और अब नोबेल पुरस्कार विजेता वहां के बांग्लादेश के अंतरिम प्रशासन के नेता हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कौन सा राज्य सभी फसलों को एमएसपी पर खरीदने वाला पहला राज्य बना? तो देखिए हरियाणा ये बन गया है। अभी चल रहा है अगस्त, ठीक है ना, अगले महीना सितंबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, अक्टूबर में है चुनाव। और इन्होंने देखिए क्या क्या घोषणाएं की हैं, अभी देखिए ध्यान से। एमएसपी पर सभी फसलों को एमएसपी पर खरीदेंगे ये, ठीक है। इतने साल किसान आंदोलन चला, इतना कुछ हुआ, तब अनाउंसमेंट नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि जनता भूल जाती है। तो एमएसपी पर खरीदने वाले ये पहले राज्य बन गए हैं हरियाणा, सभी फसलों को खरीदेंगे भाई। और क्या क्या करेंगे, यहाँ के सीएम ने, ये नायब सैनी ने घोषणा की है। और क्या क्या करेंगे, ये सभी फसलों का दायरा चौदह से बढ़ाकर तेईस कर दिए हैं। एक सौ तैंतीस करोड़ रुपए का शुल्क भी माफ कर दे रहे हैं, बहुत सही, पानी की सिंचाई के लिए। इसके बाद क्या कर रहे हैं, किसानों को सालाना लगभग चौवन करोड़ रुपए की बचत इससे होगी, ये बता रहे हैं। प्राकृतिक आपदा से प्रभावित जो किसान है उनको आज याद आई है कि एक सौ सैंतीस करोड़ रुपए लाओ, मुआवजा दे देते हैं, ठीक है। तो ये सब जो है घोषणाएं ये कर रहे हैं। एमएसपी क्या होता है इसको समझिए। एमएसपी मतलब होता है minimum support price. Minimum support price मतलब जैसे मान लीजिए कोई किसान है, वो खेती करता है, अब खेती कर रहा है, जैसे कि मान लो दो चार बीघा है तो फिर वो तो अपने खर्चे के लिए, चलो अपना घर चलाने के लिए, लेकिन जिनके पास दस दस बीस बीस पचास पचास एकड़ जमीनें होती हैं, हेक्टेयर में होती है, तो उनको क्या होता है कि अगर मान लो फसल करने जा रहे हैं तो उनको रिस्क भी रहता है कि हम इतना इन्वेस्ट कर रहे हैं फसल लगाने में, तो ये फसल कोई लेगा भी कि नहीं, अगर नहीं बिकी तो अब क्या होगा, ठीक है। कि खाने को तो चलो एक दो बीघा के का ही खाओगे, उसके बाद वाला तो बेचने के लिए ही पर्पज से ही किसान लगाएंगे। तो उसको एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस का एक गारंटी दिया जाता है सरकार के द्वारा कि चलो इतना मिनिमम सपोर्ट प्राइस में हम आपका फसल खरीदेंगे ही खरीदेंगे। हालांकि उसमें भी बहुत सारी कालाबाजारी होती है जिसको लेकर के आंदोलन हुआ था।
तो वो जो फसलें हैं जब सरकार नहीं खरीदती है तो उनको क्या करना होता है, बाजार में जाकर बेचना पड़ता है। और बाजार में जब साहूकार या व्यापारी ये ये सोचते हैं कि भाई इनकी तो गर्ज है, नहीं तो खराब हो जाएगी इनकी फसल, तो वो कौड़ियों के दाम पर खरीद लेते हैं। तो यही होता है कि जब सरकार नहीं खरीदेगी तो फिर भाई मार्केट में जाना ही पड़ेगा। लेकिन जब सरकार एमएसपी देना शुरू करती है कि जैसे मान लो कि अभी भाव चल रहा है बाईस वाइस का, ठीक है ना, बाईस रुपए पर किलो या जो भी हो, सरकार कह दी कि हम उन्नीस रुपए एमएसपी आपको देंगे ही देंगे, मतलब मतलब बोने से पहले ही एमएसपी की जब घोषणा कर देती है सरकार, तो इसको किसान को रहता है चलो ठीक है, मार्केट प्राइस बाईस तेईस पच्चीस अगर होगा तब तो ठीक है, नहीं तो कुछ नहीं तो गिरी हालत में सरकार तो खरीदेगी, ठीक है, तो हमारा फसल जो है कुछ ना कुछ उसका निकल जाएगा। तो ये होता है एमएसपी। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आते हैं हरियाणा पर। ये है हरियाणा, ठीक है, राजधानी इसकी चंडीगढ़ है, पंजाब की भी राजधानी चंडीगढ़, हरियाणा की भी राजधानी चंडीगढ़, चंडीगढ़ की भी राजधानी चंडीगढ़, ठीक है। यहाँ पर सूरज कुंड, बड़खल झील, बेसई वेटलैंड है, दमदमा झील है, ब्रह्म सरोवर है, सोहना झील है। Sultanpur national park, Kalesar national park, ये दोनों बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, याद रखना। इसके अलावा मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी बन गए हैं, बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के गवर्नर हैं। बाईस जिले हैं यहाँ पर, नब्बे विधानसभा में सीटें, दस लोकसभा में और पांच राज्यसभा में सीट जाती है, ठीक है। हरियाणा यहाँ पर आपको दिख रहा है। अगला एक और जरूरी बात, अगर आप हमसे आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी करना चाहते हैं तो जुट जाइए, बिल्कुल नई स्ट्रेटेजी के साथ आपको पढ़ाया जाएगा। अर्जुन बैच ला दिया गया है और कल से व्हाट्सएप ग्रुप भी एक्टिवेट कर दिया गया है आरआरबी रेलवे एग्जाम के लिए। तो रेलवे वालों व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लो, उसके थ्रू मैं लगातार आपसे कनेक्ट रहूंगा और मैं आपसे पूछा करूंगा कि भाई आज मॉक टेस्ट लगाए कि नहीं लगाए तो कितना आया, आप स्कोर बताओगे, आपका जो साथी होगा वो स्कोर बताएगा, आपको एक कंपटीशन का माहौल मिलेगा, ठीक है ना, कि कितना, कितना किसका स्कोर जा रहा है। तो आपको एग्जाम से पहले थोड़ा आइडिया लगेगा कि कितना और मेहनत करनी है या कितना लोग रोज कर रहे हैं। जैसे कि आपको याद दिलाया जाएगा भाई आप मॉक टेस्ट लगाए कि नहीं लगाए आज, है ना। तो आप अगर मान लो उस दिन नहीं लगाए हो तो थोड़ा सा कोशिश करोगे ना कि चलो रात में एक घंटा और एक्स्ट्रा जग जाए, मॉक टेस्ट लगा करके तब सोएं, है ना। तो आप ग्रुप जरूर ज्वाइन करना, फ्री ग्रुप है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर बैच ज्वाइन करना है तो ये बैच ज्वाइन कर लो, क्योंकि इससे आपका बेड़ा पार करने वाले हैं, ठीक है। सिलेक्शन पिछली बार भी बहुत ज़्यादा दिलाए थे, इस बार भी दिलाएंगे और इस बार हम लोग एक टारगेट अमाउंट लेकर चल रहे हैं कि इतने बच्चों का तो सिलेक्शन दिलाना ही दिलाना है, ठीक है। वो चीज़ें मैं बाद में आपको बताऊंगा। तो mjt ऐप जो है इस पर ही आपको बैच मिलेगा। और जैसे कि मैंने आपको कल और आज के लिए ऑफर दिया था, कल और आज के लिए स्पेशल ऑफर था, आज लास्ट दिन है, मात्र तीन सौ उनचास में, तीन सौ उनचास में मिल रहा है। सस्ता दाम दे करके बिल्कुल आप अंडर एस्टिमेट मत करना mjt के कंटेंट को। MJT education कंटेंट हमेशा हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट रहा है।
आपको सिर्फ वही दिया जाएगा, पचरा, कहानी, किस्सा, ये सब देने का कोई मकसद नहीं है। वीडियो कोर्स वाले क्लासेस में एक भी परसेंट की बकैती नहीं करते हैं, हालांकि हैं हम भी यूपी से ही, लेकिन बिल्कुल उसमें बकैती नहीं होती है। तो आप जो है सीरियस स्टूडेंट हो अगर, तो आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी डाउट है या सॉल्यूशन चाहिए तो आप व्हाट्सएप भी दिया गया है जगह जगह ऐप में, वहां से सम, बात कर सकते हो। किस देश को भारत का पहला जीआई टैग वाला अंजीर का जूस निर्यात किया गया? तो देखिए अभी हाल ही में पोलैंड को भारत का पहला जीआई टैग वाला अंजीर का जूस निर्यात किया गया है। पोलैंड एक यूरोपियन कंट्री है और इसको अभी भारत ने एक जीआई टैग वाले अंजीर के जूस को सप्लाई किया है। ये भारत में ऐसे पहली बार हुआ है। Purandar Highlands Farmers Producers Limited company है, इसी ने सप्लाई किया हुआ है। ये इससे पहले हांगकांग को भी सप्लाई की थी 2023 में, तो हांगकांग को भी पहली तरह पहली बार गया था और अभी पोलैंड को पहली बार गया है। जीआई टैग वाला अंजीर का जूस पुरंदर जो है बहुत ही फेमस है अपने यूनिक गुणों के कारण, अपने यूनिक स्वाद के कारण, और इसको जीआई टैग मिल चुका है। जीआई टैग क्या होता है, यहाँ से हम लोग ये पॉइंट उठाते हैं। देखिए जीआई टैग मतलब जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। अगर मान लो कोई उत्पाद है, कोई प्रोडक्ट है, कोई जरूरी नहीं है खाने पीने वाली ही चीज हो, कोई क्राफ्ट हो सकता है, कोई शिल्प हो सकता है, कोई एक यूनिक चीज हो सकती है, तो वो यूनिक चीज इतना ज्यादा पॉपुलर हो जाए कि वो एक जगह की खास बन जाए, उसकी जगह से जगह ही वो स्थान ही प्रचलित हो जाए, तो फिर सरकारें क्या करती है कि लो भैया इसको ग्लोबल मार्केट में ले जाते हैं, थोड़ा और ब्रांडिंग करते हैं, इसके जो किसान है या उत्पादक है उनको और प्रॉफिट दिलाते हैं, तो और जिससे इसकी ब्लैक मार्केटिंग भी रुके और इसके नाम से कोई फर्जी न बेच सके और इनके किसानों का या उत्पादकों का और लाभ हो सके। तो सरकार ब्रांडिंग करने के लिए उसको जीआई टैग दे देती है। जीआई टैग 10 सालों के लिए दिया जाता है। इसके लिए बिल लाया गया 1999 में, ठीक है, जियोग्राफ जियोग्राफिकल इंडिकेशन बिल। उसके बाद ये बिल जो है संसद में पास होकर के एक्ट बना 2003 में। 2004 में पहला जीआई टैग बना कौन? दार्जिलिंग की चाय। याद रखना 10 साल के लिए दिया जाता है। आगे बात करते हैं, आप कमेंट करके मुझे बताओ सबसे ज्यादा जीआई टैग वाला राज्य कौन सा है। अभी मैंने कवर कराया था कुछ दिन पहले एक स्पेशल वीडियो में, कमेंट करके जरूर बताना। आपदा जोखिम प्रबंधन समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? पहला राज्य कौन बन गया जो पूरे पूरे राज्य में ही आपदा जोखिम प्रबंधन समझौता हस्ताक्षर किया है कि पूरे राज्य के लोगों का बीमा कर देते हैं भाई। मतलब मतलब इसका ये कि अगर उस राज्य में अगले तीन सालों में, क्योंकि ये तीन साल के लिए है, अगले तीन सालों में कोई भी आपदा आती है तो पूरे राज्य के नागरिकों में किसी को भी कोई भी दिक्कत आती है तो वो बीमा जो इंश्योर किया गया जो पहले से, वो उसकी धनराशि उसे मिलेगी। अब तक क्या होता था कि चलो कहीं आपदा आ गई तो फिर आए कोई नेताजी, उसके बाद कहे कि हम दस लाख देंगे, कोई कहा कि हम पांच लाख देंगे, लेकिन अनाउंस भी कर देते हैं, चेक लेकर के घूमा करो, जल्दी मिलता भी नहीं है। कई कई बार ऐसे भी बहुत सारे मामले देखने को मिलते हैं। फिलहाल यहाँ पहले से ही इंश्योर्ड रहेंगे पूरे के पूरे राज्य के नागरिक। तो ऐसा किसने किया भाई? ऐसा किया है नागालैंड ने। नागालैंड के जो सीएम हैं नेफ्यू रियो, इन्होंने घोषणा की है कि राज्य के सभी नागरिक जो हैं ये अगले तीन सालों के लिए इसके तहत, इस बीमा के तहत वो पात्र होंगे और लाभार्थी होंगे। ठीक है, पूरा नागालैंड बीमा के दायरे में आएगा 2024 से 2027 के। इसके लिए इन्होंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से समझौता किया है। कौन सा समझौता किया है? Disaster risk transfer parametric insurance solution यानी DRTPS, इसके समझौता हुआ है। क्लियर। अब आया है नागालैंड। नागालैंड अगर आप मैप में देखोगे तो एक पूर्वोत्तर का राज्य है। नागालैंड यहाँ पर है। कई बार लोग कंफ्यूज होते हैं, जैसे क्वेश्चन बनता है कि बताओ मणिपुर निम्न में से किस राज्य से सीमा नहीं शेयर करता है, और आपको ऑप्शन में वो भी जानता है कि पूर्वोत्तर में मणिपुर है, तो वो पूर्वोत्तर के राज्यों के ऑप्शन में देगा नाम, जैसे दे देगा नागालैंड, मिजोरम दे देगा, त्रिपुरा दे देगा, मेघालय, असम, ये सब ऑप्शन में दे देगा। तो आपको यहाँ बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कहाँ पर कौन सा राज्य है, किससे कौन बॉर्डर शेयर करता है। इसके लिए सिंपल सा ट्रिक है नागमणि, नागमणि, ठीक है ना, क्योंकि सबसे ज्यादा यहीं पर कंफ्यूजन होती है। मणिपुर लोग ऊपर कर देते हैं, नागालैंड नीचे कर देते हैं, तो पूरा खेल बिगड़ जाता है किससे कौन बॉर्डर शेयर कर रहा है। तो नागमणि में नागालैंड ऊपर करना, मणिपुर नीचे करना, ठीक है, पहले नाग आता है तब मणि आता है, तो नागमणि में मणिपुर नीचे करना, उसके बाद फिर आपका यहाँ मिजोरम से बॉर्डर शेयर कर लेगा ये, ऊपर नागालैंड जो है वो अरुणाचल प्रदेश शेयर करेगा, तो मतलब मणिपुर अरुणाचल प्रदेश से नहीं शेयर करेगा। ये सब छोटी मोटी बातें हैं। नेफ्यू रियो यहाँ पर करंट टाइम पर सीएम है, गवर्नर है ला गणेशन, ठीक है। यहाँ पर 16 जिले हैं, 60 सीटें विधानसभा में, एक लोकसभा और एक राज्यसभा में सीटें हैं। अगला, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों के लिए उपस्थिति पोर्टल लॉन्च किया? स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों के लिए उपस्थिति पोर्टल, इसमें स्वास्थ्य विभाग के जो कर्मचारी हैं वो बायोमेट्रिक की मदद से वो अपना उपस्थिति दर्ज करा सकेंगे, मतलब कि अटेंडेंस लगा सकेंगे, और इससे सबको पता भी चल जाएगा कि भाई कौन सा एम्प्लॉय या कौन सा मेडिकल डॉक्टर ये सब आए हैं कि नहीं आए हैं। स्वास्थ्य विभाग के लिए है खासतौर से, ठीक है। अब इससे अस्पतालों को ये कह रहे हैं कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन करना चाह रहे हैं। अब ऐसा नहीं चौबीसों घंटे डॉक्टर रहेगा, मतलब दो शिफ्ट या तीन शिफ्ट में काम करेंगे, लेकिन ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चलेगा और सभी डॉक्टरों की अटेंडेंस वगैरह सब ऑनलाइन पता लगती जाएगी। इसके लिए उपस्थिति पोर्टल लॉन्च किया है झारखंड के मुख्यमंत्री ने। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं अभी फिर से? हेमंत सोरेन। बीच में ये जेल गए थे, तब चंपई सोरेन को बना दिए थे, वापिस आए तो फिर से ये ग्रहण कर लिए सीएम का पद, मतलब कि शपथ ले लिए। तो इन्होंने ये लॉन्च किया हुआ है, याद रखना। ये किस पार्टी से हैं? झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी, ठीक है, झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से हैं और इन्होंने स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा और परिवार कल्याण विभाग के लिए उपस्थिति पोर्टल लॉन्च किया है। ओके, अगला, ये रहा झारखंड। झारखंड दोस्तों बिहार से अलग हुआ था। देखिए, जो सन 2000 में ना तीन राज्य अलग हुए। सन 2000 में तीन राज्य अलग हुए। सबसे पहले तो एक नवंबर को अलग हुआ मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ बना छब्बीसवां राज्य। छब्बीसवां राज्य छत्तीसगढ़। फिर दूसरे नंबर पर जस्ट आठ दिन के बाद यानी 9 नवंबर को उत्तर प्रदेश से तेरह ज़िले कट करके अलग हुआ उत्तराखंड और ये बना सत्ताईसवां राज्य। ठीक है जी। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर अट्ठाईसवां राज्य ये अलग हुआ जस्ट छह दिन बाद यानी पंद्रह नवंबर को। तो पंद्रह नवंबर को झारखंड अलग किया गया। ये पंद्रह नवंबर को क्यों? क्योंकि पंद्रह नवंबर को भगवान बिरसा मुंडा, जो कि आदिवासियों के भगवान माने जाते हैं, उनकी जयंती होती है। तो इन्होंने कहा हम पंद्रह नवंबर को अलग करेंगे। तो बिहार से पंद्रह नवंबर को अलग हुआ झारखंड। सन 2000 में ये तीन राज्य अलग हुए और ये बना अट्ठाईसवां राज्य। बाद में उनतीसवां राज्य तेलंगाना बना था दो जून 2014 को, लेकिन क्योंकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया दो भागों में, हिस्सों में तोड़ करके, तो इसलिए अब राज्यों की संख्या अट्ठाईस ही है। आगे बढ़ते हैं। बाकी यहाँ के संतोष कुमार गंगवार ये नए गवर्नर बने हैं, इनका भी नाम याद रखना आप। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस बैंक के चेयरमैन के रूप में चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी को मंजूरी मिली है? तो चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी, ये क्वेश्चन मैं आपको कवर भी करा चुका हूँ। देखिए, ये एसबीआई के नए चेयरमैन अब बन गए हैं, पूरा मंजूरी मिल गई है अब। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भारत की सबसे बड़ी सरकारी बैंक है, तो इसके अब नए चेयरमैन होंगे चल्ला श्रीनिवासुलू रेड्डी, ठीक है ना। तो अभी तक जो दिनेश कुमार खारा को आप पढ़ रहे थे, अब उनको भूल जाइए, अब इनको याद रखिए, चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी को। तो ये 28 अगस्त से ये अपना पदभार ग्रहण करेंगे, तीन साल के लिए कार्यकाल इनका होगा। तो कैबिनेट की नियुक्ति कमेटी जो है इन्होंने अप्रूव कर दिया है और ये वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो की सिफारिश पर नियुक्त किए गए हैं। एसबीआई की स्थापना एक जुलाई को 1955 को हुई थी, मुख्यालय इसका मुंबई में है। अगला, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को पेरिस ओलंपिक 2024 से निलंबित किया गया? अब देखिए यहाँ भी दो news निकल करके आ रही है, इस पर मैंने आपको अभी कल वीडियो भी दी थी। पेरिस ओलंपिक 2024 से विनेश फोगाट को दोस्तों निलंबित कर दिया गया है। मतलब जो ये सिल्वर पाने वाली थी ना, वो नहीं मिलेगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया दो अपडेट्स हैं। जब मैंने वीडियो बनाया था आ, कल, तब क्या हुआ था कि ये news आई थी कि इनका वेट 100 ग्राम ज्यादा आ गया। तो 100 ग्राम ज्यादा जब पाया गया तो उसके बाद इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया और कहा गया आपको कोई मेडल नहीं मिलेगा। ये सिल्वर की मतलब एटलीस्ट इनको सिल्वर मिलना चाहिए था क्योंकि ये फाइनल पहुँच चुकी थी, सेमीफाइनल जीत चुकी थी। तो अगर फाइनल हारती भी तो सिल्वर मिलता, एटलीस्ट जीतती तो गोल्ड मिलता। लेकिन उससे पहले इनको कहा गया कि फाइनल आपको नहीं खेलने को मिलेगा और सिल्वर भी आपको नहीं दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका वेट जो है वो 100 ग्राम ज्यादा है। तो भाई जब इनको पता चला 100 ग्राम ज्यादा है वेट, रात भर इन्होंने प्रयास किया और रात भर में खूब साइकिलिंग, खूब एक्सरसाइजेज वगैरह की, लेकिन फिर भी मात्र 50 ग्राम ही कम हो पाए और सिर्फ 50 ग्राम के एक्स्ट्रा वेट की वजह से इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। ये भी कहा गया कि अपील नहीं कर सकते आप, लेकिन एक स्पेशल अपील की गई इनके द्वारा और अभी का नया अपडेट ये है जो हो सकता है सुबह तक कुछ और डिसीजन बन करके आए। इन्होंने ओलंपिक कमेटी वालों को अपील ये किया हुआ है कि एटलीस्ट हमको सिल्वर मेडल में संयुक्त विजेता तो घोषित करना ही चाहिए। ठीक है, फाइनल आप कह रहे हो नहीं रोका जाएगा, फाइनल होगा, लेकिन सिल्वर मेडल का एक उपविजेता के रूप में, मतलब संयुक्त विजेता के रूप में हमको घोषित किया जाए। तो ये अपील अब इसका डिसीजन आज सुबह तक, जब तक आपके पास वीडियो पहुंचे या हो सकता है आठ बजे तक आ जाए, क्योंकि आज ही इनका फाइनल होगा। तो फाइनल तो रुकेगा नहीं, हो सकता है अब इनकी अपील अगर सुन ली जाएगी तब तो मिलेगा, नहीं सुनी जाएगी तो नहीं मिलेगा। तो आई होप इनको मेडल मिल जाए और फिर हम लोग के भारत वालों वासियों को एक सिल्वर मिल जाए, क्योंकि काफी ज्यादा स्ट्रगल वाली इनकी स्टोरी रही है। तो फिलहाल इन्होंने सेमीफाइनल में क्यूबा की यूस्नेलिस गुजमैन लोपेज को हराया। फाइनल में इनका मुकाबला होना था यूएसए की सारा हिल्डेब्रांट से, जो कि चार बार की चैंपियन भी रह चुके हैं, लेकिन अभी के लिए इनको बाहर किया गया है 100 ग्राम अधिक वजन होने के कारण। तो पेरिस ओलंपिक 2024 में कुश्ती प्रतियोगिता में 50 किलोग्राम की श्रेणी में भाग ली थी। आपसे क्वेश्चन यही पूछा जाएगा, क्वेश्चन यही पूछा जाएगा। मीराबाई चानू के बारे में पूछा जाएगा, जिनका अभी मैच चल रहा है, हो सकता है अब तक जीत भी गई हूँ या ना भी जीती हूँ, जो भी हो, फिलहाल यहाँ तक पहुंची हैं। वो उनचास किलोग्राम की कैटेगरी में हिस्सा लेती हैं, ये 50 किलोग्राम की, ठीक है। तो वेट भी पूछा जा सकता है जब अगर टफ बनाएगा क्वेश्चन, क्योंकि वो जान रहा है भाई सिंपल मेडल पूछना का थोड़ी ना मतलब है, वो डायरेक्ट अब थोड़ा सा कंपटीशन को टफ बनाएगा। तो याद रखना कैटेगरी भी पूछी जा सकती है। पिछली बार कई एग्जाम में पूछे गए थे कि किस किलोग्राम भार वर्ग में खेलती हैं ये। अर्जुन बैच जिनको ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर सकते हैं mjt ऐप पर जाकर के। इसमें आपको सारे एनटीपीसी के सब्जेक्ट कवर कराए जाएंगे और वो सब्जेक्ट भी कवर कराए जाएंगे जो कोई नहीं कराता है। ध्यान रखना, स्टैटिक gk वगैरह कोई नहीं पढ़ाता है, ये आपको एक्सक्लूसिवली यहीं पर मिलेगा, अलग से सब्जेक्ट वाइज सब gk में ही निपटा देते हैं, है ना। तो यहाँ सब आपको मिलेगा। mjt ऐप पर जाकर के आप ये कोर्स ले सकते हो। mjt ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और गूगल प्ले स्टोर पर भी आपको मिल जाएगा। बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चन की। लास्ट डे मैंने आपसे पूछा था कि बताइए प्रसिद्ध लोक नृत्य भरतनाट्यम का संबंध किससे है, तो ये संबंध है तमिलनाडु से। इसके अलावा सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ का मुख्यालय कहाँ है, तो नई दिल्ली में है। एक और जरूरी बात देखिए, यहाँ तक आप वीडियो देखते हुए आए हो और अभी तक मैंने शेयर करने को आपको नहीं कहा, भूल गए थे, आप शेयर जरूर कर देना। देखो आपके कहने पर डिजिटल बोर्ड पर फिर से आ गए हैं, तो आप वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचिए, ठीक है। ये वीडियो जितने ज़्यादा लोगों के पास पहुंचेगी हमारा भी मोटिवेशन बढ़ता है, हमको भी मजा आती है। तो आप लोग जो है शेयर जरूर कीजिए। आज एक काम करो, व्हाट्सएप का स्टेटस सब लोग लगा दो और जो भी लोग लगाना एक बार कमेंट करके यस जरूर बता देना। इससे दो चीज़ें हमें पता चलेगी, एक तो आप शेयर करोगे, दूसरा आप यहाँ तक वीडियो देखते हुए आए हो, तो यस लिख करके जरूर भेज देना, जिससे बाकी लोग कंफ्यूज रहे कि ये यस क्या है, सब लोग लिख रहे हैं। आज आपके लिए क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में नीरज चोपड़ा ने कब स्वर्ण जीता था, ये बताइएगा। दूसरा, बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ है, ये भी बताइएगा। इसके बारे में जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हो वो भी आप लिख करके जरूर बताइएगा।
और टेलीग्राम पर भी आपको पीडीएफ दी जाती है, तो टेलीग्राम आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो। mjt ऐप पर आपको पीडीएफ के साथ साथ क्विज भी मिलेगी। मैं आपको कल की वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।